Sabbath. आज मैं Feature Talk में बाइबल से ही कुछ बताना चाहती हूँ और जिसके बारे में है एक वो है एक साधारण सी बहुत ही साधारण सी महिला है और वो सिलाई बुनाई का काम करती थी। सिलाई बुनाई में काम करती थी वो और वो बहुत ही एक विश्वासी महिला थी। और मेरा आज का Feature Talk का विषय भी है कि हम विश्वास में कैसे अटल रहें। हर बार हमारा विश्वास डगमगा जाता है, लेकिन हम बाइबल के द्वारा ही आज हम सीखेंगे कि हम एक सच्चे विश्वासी हम कैसे बन सकते हैं। और आप लोग चाहें तो मेरे साथ खोल सकते हैं। और ये मिलता है प्रेरितों की किताब में और ये है अध्याय नौ और ये है पद संख्या छत्तीस से लेकर तिरचालीस तक, थर्टी सिक्स से फोर्टी थ्री तक। और आप लोग समझ ही गए होंगे कि यहाँ जिस महिला के बारे में मैं बात कर रही हूँ उनका नाम है तबीता और उसका और एक नाम था है दोरकस। ये तबीता जो महिला है वो यफा में रहने वाली एक महिला थी। जैसे मैंने बताया कि ये सिलाई बुनाई का काम करती थी और लोगों की सेवा करती थी। मैं पद संख्या छत्तीस पढ़ना चाहूँगी। यफा में तबीता अर्थात दोरकस नामक एक विश्वासिनी रहती थी। वह बहुत से भले भले काम और दान किया करती थी। उन्हीं दिनों में वह बीमार होकर मर गई और उन्होंने उसे नहलाकर अटारी पर रख दिया, इसलिए कि लुदा यफा के निकट था। चेलों ने यह सुनकर कि पतरस वहाँ है, दो मनुष्य भेजकर उससे विनती की, हमारे पास आने में देर ना कर। यहाँ हम देखते हैं कि तबीता एक विश्वासिनी थी और बहुत ही भले काम किया करती थी और दान भी लोगों को दिया करती थी। क्योंकि वह बहुत ही गरीब थी, फिर भी वह लोगों को दान दिया करती थी। और एक दिन उनकी तबीयत अचानक से ख़राब हो जाती है, वह वह मर जाती है। तो इस कहानी से हम लोग सीख सकते हैं कि किसी की सहायता करने के लिए हमें बहुत धनी होना, होने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम, हमारे अंदर में किसी की, किसी को मदद करने की या फिर किसी को दान देने की इच्छा हो तो हमें हमें अपने आप को तैयार करना है। जब तक हम अपने आप को तैयार नहीं करेंगे, ना ही हम दूसरों की सेवा कर सकते हैं और ना ही हम दूसरों को दान दे सकते हैं। और उसके जीवन से हम दूसरी चीज़ सीख सकते हैं कि वह यीशु मसीह को सिर्फ मानती नहीं थी, बल्कि वो उनके बताए हुए रास्तों पर वो चलती थी। जैसे कि वो दान देती थी और वो पक्षपात नहीं करती थी। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जैसे कि दान देते हैं या फिर किसी की सेवा करते हैं तो वो पक्षपात करते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं करती थी। इससे भी हम उनके जीवन से सीख सकते हैं कि किसी की सहायता करने के लिए हमें पक्षपात नहीं करनी है। और तीसरी चीज़ हम सीख सकते हैं कि एक दूसरे से प्रेम करना। वो एक साधारण सी महिला थी और वो सबके साथ में बहुत ही प्रेम करती थी। और चौथी चीज़ हम उनके जीवन से सीख सकते हैं कि वो यीशु मसीह को सिर्फ मानती नहीं थी, बल्कि उसने यीशु मसीह के गुणों को अपने जीवन में अपनाया। और यहाँ हम देखते हैं इस किताब में कि यहाँ पर जो महिला थी तबीता, उनका दो नाम था। एक नाम था उसका तबीता और दूसरा नाम था दोरकस। और ये दोनों अलग-अलग नाम है। तबीता एक अरबी भाषा है में बोला जाता है और दोरकस है जो ईरानी भाषा है। यहाँ मतलब दो लोग, दो समुदाय के लोगों ने मिलकर उन्हें दो नाम दिया, क्योंकि जो लोगों के साथ में, जिन लोगों के साथ में वो रहती थी, उन लोगों की उन्होंने बहुत ही सेवा की और दान की। इसीलिए उन दोनों समुदाय के लोगों ने उन्हें प्यार के तौर पर या फिर कह सकते हैं हम लोग उनके मान सम्मान के लिए उन्होंने दो नाम से उन्हें बुलाते थे। और इन दोनों नामों का अर्थ होता है हिरनी। और वो जो महिला थी तबीता, वो देखने में भी बहुत ही सुंदर थी और वह अपनी सुंदरता सिर्फ चेहरे से नहीं बल्कि उनकी कामों से और उनकी जो गुण थे उससे वो मतलब उनकी सुंदरता झलकती थी।
जैसे हम पतरस की किताब में से हम पढ़ सकते हैं, पतरस, पहला पतरस अध्याय चार और पद संख्या है दस। जिनको जो दान मिला है वह उसे परमेश्वर के नाना प्रकार के अनुग्रह के लिए के भले भंडारियों के समान एक दूसरे की सेवा में लगाएँ। इन पद स्थानों से हम लोग सीख सकते हैं कि हम में प्रत्येक मनुष्यों में एक अलग अलग गुण है। परमेश्वर ने हमें हर एक प्रकार के वरदान दिए हैं और हम इन वरदानों को सिर्फ अपने तक ही हम सीमित नहीं रख सकते हैं। जैसे हम, हमें जो वरदान मिला है, जैसे हमें बहुत सारे वरदान मिला है, जैसे गाना बजाने का, खाना बनाने का, और भी हम बहुत सारे वरदान मिले हैं। तो हमें इन वरदानों को अगर हम दूसरों के साथ में बांट सकते हैं तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा होगा। इसे हम ये साबित कर सकते हैं कि हम सच्चे विश्वासी हैं और हम यीशु मसीह के बताए हुए रास्ते पर हम चलने के योग्य हैं। धन्यवाद।